आज हमारे आसपास कई बीमारियों का खत्रा है इससे बजाओ के लिए शरीर को स्वस्थ रखना और इम्मिनिटी को बढ़ाना बहुत आवश्यक हो गया है अगर हम स्वस्थ रहेंगे तो हर बीमारी से लड़ सकेंगे आज खल बढ़ती बीमारियों का मुख्य कारण लोगों की बिगरती दिन चरिया है आपके बिगर लाइफस्थाइर ही कई बीमारियों का कारण है तो चलिए आज से ही ने शुरुवात करते हैं पूरी नीन लेना अच्छी सिहत के लिए बहुत जरूरी है नीन पूरी नहोने स इंसुलिन, पतिरोड, वजन, इमिनिटी और मानसिक स्वास पर पुरा असर पड़ता है अपने शरूर को मानसिक और शारीरिक दोनों तरह से फिट टकने के लिए 6-8 घंटे की नीन लेना बहुत जरूरी है पूरी नीन ना होना और समय पर ना सोना कई गंबीर बीमारी का का करन बन सकता है फल सबजियों से भरपुर फोजन करें स्वर शरीर पाने के लिए अच्छा और हेल्दी खाना बहुत जरूरी है अच्छा पोजन शरीर की इमिनिटी को बढ़ा कर संक्रवन और बिमारियों से बचाने में मदद करता है इसके लिए खूप सारे फल सबजिया नड और साबुत अनाज को अपने देनिक अहाल में शामिल करें हमें रोजाना 400 ग्राम सबजी और फलों को खाना चाहिए रोजाना योग करें आपको योग करने की आदत भी अपने डेली रूटीन में शामिल करना चाहिए योग करने से हमारे एकागरता बढ़ती है हमारा क काम करने में मन लगता है, यह हमें कई तरह की मांसिक बीमारियों से दूर रखता है, मांस वेश्रियों को मजबुत बनाता है, जादा देर बैटने और स्क्रीन टाइम को कम करें, आज कल अक्सर लोगों का दिन काम की वज़े से बैठे-बैठे ही बीच जाता है, यह आपके श डोग का खत्रा बढ़ाने वाली हो सकती है, एक ही स्थान पर जादा समय तक भेटने से बचे और स्क्रीन टाइम को कम करने का प्रियास करें